Fitter Fighter चैनल में आप सभी का स्वागत है। जिस तरीके से आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं और हमारे चैनल Fitter Fighter को सपोर्ट कर रहे हैं, उसके लिए धन्यवाद। आज जो हम वीडियो बना रहे हैं वो आपके लिए इस तरीके से बनाया है कि आपने जो भी किताबों से पढ़ा है या हमारे वीडियो को देखकर ज्ञान अर्जित किया है, उस ज्ञान का टेस्ट आज हम करेंगे और इस टेस्ट में 50 क्वेश्चन हम करेंगे और बहुत स्पीड से करेंगे। स्पीड से करेंगे, क्यों करेंगे? क्योंकि जो भी हमारा एग्जाम होता है उसमें स्पीड से क्वेश्चन हमें करने पड़ते हैं, क्योंकि स्पीड के बिना हमारे क्वेश्चन छूट जाते हैं। तो हम बिना समय को विलंब किए हम क्वेश्चन शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, धातु का वह गुण जिसके आधार पर चादरें बनाई जाती हैं, जो फर्स्ट नंबर पे लिखा हुआ है जिससे चादरें, तो हम ये चादरों से समझेंगे। जो चादरें होती हैं वो फैल फैल के बनाई जाती हैं और फैलने वाले गुण को हम मेलेबिलिटी कहते हैं। तो इसका हमारा फर्स्ट आंसर राइट आंसर हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन जो है, धातु का वह गुण जिससे उसकी तारें बनाई जाती हैं। तो अभी अभी मैंने पिछले क्वेश्चन में चादरों का बताया था, ये क्वेश्चन मैं तारों का बता रहा हूं। तो तारों से आपको समझना है डक्टिलिटी, उसका आंसर था मेलेबिलिटी और इस क्वेश्चन का आंसर है डक्टिलिटी। तो हम तारों से समझेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा थर्ड क्वेश्चन, धातु का वह गुण जिसके कारण धातु में इलास्टिक डिफॉर्मेशन होती है उसे क्या कहते हैं? तो इलास्टिक डिफॉर्मेशन जो होती है यानी इलास्टिसिटी से हम इसको समझेंगे। जो इसमें पहले इलास्टिसिटी लिखा हुआ है तो इलास्टिसिटी देख लेते हैं ऑप्शन में है कि नहीं। इलास्टिसिटी तो नहीं है स्टूडेंट, इसमें लचीलापन है। तो ये हिंदी में लिखा हुआ है, इलास्टिसिटी को ही हम लचीलापन कहते हैं। तो इसका राइट आंसर सी आंसर हो जाएगा। आप भी इसी तरीके से हमारे साथ में क्वेश्चन कर सकते हैं। आपको हमसे भी जल्दी आंसर लगाना है क्योंकि आपको एग्जाम में पेपर देने जाना है। मैं तो आपको केवल पढ़ा रहा हूं। हम अगला चौथा क्वेश्चन करते हैं। धातु का वह गुण देख लीजिए जिसके कारण वह बिना किसी बाहरी बल के भी अपना आकार बदल लेता है, यानी कि इसमें हमें बाहरी बल नहीं लगाना है या नाम मात्र का बाहरी बल लगाना है और वो अपना आकार बदल लेता है, यानी इसमें हमें स्प्रिंग की तरह नहीं खींचना है। तो जो बिना किसी बाहरी बल के आकार बदल लेता है उसे हम प्लास्टिसिटी कहते हैं। जिस तरीके से गीली मिट्टी अपना आकार बदल लेती है, ये प्लास्टिसिटी या प्लास्टिकता से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन, धातु का वह गुण जिसके कारण वह कटिंग करने की क्षमता रखती है। तो भाई कटिंग करने की क्षमता से हम इस क्वेश्चन को पकड़ेंगे, वही काट सकता है जिसके अंदर हार्डनेस हो। तो इसका डी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। हम सिक्स क्वेश्चन करते हैं, धातु का वह गुण जिसके कारण उसे मोड़ने या ट्विस्ट करने पर वह टूटती नहीं है। अब देख लीजिए इसमें इसमें जो टूटना नहीं है और मोड़ने और ट्विस्ट करने पर, तो भाई जिस चीज़ को हम ट्विस्ट करते हैं वो टफनेस से मिलता जुलता है, तो इसका आंसर टफनेस आंसर हो जाएगा। यदि धातु के अंदर टफनेस है तो उसे ट्विस्ट भी कर दोगे फिर भी वो टूटेगी नहीं, तो इसका आंसर जो है toughness A answer right answer हो जाए। सेवेंथ क्वेश्चन हम करते हैं, धातु का वह गुण जिसके कारण चोट लगाने पर वह टूट जाती है, यानी उसमें हमें चोट जैसे ही हमने हैमर पटका तो वो टूट गई छोटे छोटे टुकड़ों के रूप में। जिस तरीके से शीशे का गिलास, कांच का गिलास हाथ से जब छूट जाता है तो टूट जाता है, अर्थात उसमें ब्रिटलनेस होती है, तो टूटने के गुण को हम भंगुरता कहते हैं। तो इसका जो बी आंसर राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि हम टूटने से भंगुर, जब कोई चीज़ टूट जाती है तो उसे भंगुर होना या भंगुरता कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन, इसमें सॉरी मिस्टेक से एक क्वेश्चन छूट गया, सेवेंथ के बाद एट ना आके नाइन्थ आ गया, ठीक है मैं इसको एडजस्ट कर दूंगा। नाइन्थ क्वेश्चन हम करते हैं, मीट्रिक माइक्रोमीटर की रेंज होती है। अब माइक्रोमीटर की रेंज तो कोई भी माइक्रोमीटर मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूं, जो भी मेरे वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड हैं, माइक्रोमीटर की जो रेंज होती है वो 25 एम एम रेंज होती है। कोई भी माइक्रोमीटर हो, चाहे इंटर्स माइक्रोमीटर हो या आउटसाइड माइक्रोमीटर हो, तो इसका सी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। आप हमारे वो वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर जाकर के आप हमारे पुराने वीडियो देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, दसवां क्वेश्चन, माइक्रोमीटर की धातु क्या होती है? जो हमारा माइक्रोमीटर होता है वो सूक्ष्ममापी यंत्र होता है, थोड़ा सा हमें ऐसे मन में सोचना पड़ेगा। और जो सूक्ष्ममापी यंत्र होता है उसमें हम ऐसी धातु नहीं लगाएंगे जिस पे जंग या कोरोजन हो जाए या उसमें कोई पपड़ी जम जाए, तो हमें अच्छा स्टील लगाना पड़ेगा। तो हमारे इन्वायरमेंट को ध्यान में रखते हुए इन्वायरमेंट सबसे हम ध्यान रखेंगे। तो देखिए इसमें इनवर है, इनवार स्टील जो होती है उस पर इन्वायरमेंट का प्रभाव नहीं पड़ता है, क्योंकि इसमें इनवार शब्द दिया गया है। तो इनवार स्टील का हमारा कोई भी सूक्ष्ममापी यंत्र बनता है इनवार स्टील का बनता है, तो इसका जो second answer B answer right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, मीट्रिक माइक्रोमीटर का अल्पतम माप होता है। तो माइक्रोमीटर का जो अल्पतम माप बताना है हमें मीट्रिक वाले का बताना है, एमएम वाले का बताना है। तो माइक्रोमीटर का जो अल्पतम माप होता है वो 0.01 एमएम होता है, उसका बी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्थ क्वेश्चन, इसमें अब ब्रिटिश माइक्रोमीटर आया, अभी अब मीट्रिक माइक्रोमीटर था, अब हमें इंच में बताना पड़ेगा। तो इंच में हम देख लेते हैं, इसमें दो आंसर सेम आंसर लिखे हुए हैं, एक ये आंसर लिखा हुआ है और एक सी आंसर लिखा हुआ है। ये बाई मिस्टेक से जो है हो गया है, इसके दोनों आंसर राइट आंसर हो जाएंगे। 0.001 इंच, 0.001 इंच, ए और सी दोनों आंसर मैच कर रहे हैं, पर एग्जाम में ऐसा नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं थर्टीन क्वेश्चन, माइक्रोमीटर की एनवेल स्पिंडल के फेस बने होते हैं, यानी जो हमारा एनवेल है, एनवेल स्पिंडल के फेस जो है घिसने लगते हैं, तो इसलिए इनके फेस के आगे वाले हिस्से पे कार्बाइड का एक पतला सा टिप लगा देते हैं जिससे घिसने से बच जाता है। तो इसका कार्बाइड आंसर ये आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टीन क्वेश्चन, एक माइक्रोमीटर में धनात्मक त्रुटि है। धनात्मक त्रुटि हम बोलते हैं जब प्लस हो जाता है, तो हमने प्लस का आपको बता दिया था कि जब थिम्बल का जीरो स्लीव की डेटम लाइन के नीचे या पीछे रह जाता है तो इसमें धनात्मक त्रुटि होती है। तो ये देखिए इसमें बी आंसर में लिखा हुआ है थिम्बल की जीरो स्लीव की डेटम लाइन के पीछे रह जाना, पीछे को नीचे भी हो सकता है, तो इसका बी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट फिफ्टीन क्वेश्चन हम करते हैं, स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर से चेक कर सकते हैं। हमारा जो माइक्रोमीटर होता है उसमें एक स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर होता है, इससे हम चूड़ी के पिच डायमीटर को चेक करते हैं। तो देखिए सी ऑप्शन में लिखा गया है, ये आपको याद करना पड़ेगा कि स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर से पिच डायमीटर चेक करते हैं, यही एक ऐसा माइक्रोमीटर होता है। नेक्स्ट सिक्सटीन क्वेश्चन, भी एनविल माइक्रोमीटर की फ्रेम के कोण होते हैं, कोण में बनी होती है, यानी जो हमारा भी एनविल माइक्रोमीटर होता है उसका जो फ्रेम होता है वो कितने डिग्री के कोण में बना होता है, तो हमारा भी एनविल माइक्रोमीटर का जो फ्रेम रहता है इस तरीके से वो साठ डिग्री के कोण में बना जाता है। इसका सी आंसर राइट आंसर होगा। Seventeen question, gear tooth vernier caliper से चेक करते हैं। जो हमारा गियर टूथ बर्नियर कैलिपर होता है इसके गियर के दांते की मोटाई और अडेंडम को चेक किया जाता है, तो इसका सी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। Next question eighteen question, metric vernier caliper का अल्पतम माप है। इसमें भी मीट्रिक यानी एमएम हमें बताना है, मीट्रिक से समझते हैं कि एमएम है, और बर्नियर कैलिपर का बताना है, तो बर्नियर कैलिपर में मैंने बताया था कि जीरो पॉइंट जीरो टू होता है, तो इसका सी आंसर राइट आंसर होगा। Next question nineteen question, metric dial caliper का अल्पतम माप है। मीट्रिक डायल कैलिपर, अब मीट्रिक है इसमें भी हमें एमएम बताना है, मीट्रिक लिखा है और डायल कैलिपर है तो उसमें घड़ी लग जाती है, तो इसका लीस्ट काउंट जो होती है यदि 0.01 और 0.02 दोनों आंसर होंगे तो हम 0.01 लगाएंगे, यदि 0.01 नहीं होगा तो हम 0.02 इसका आंसर लगा सकते हैं। Next twenty question, in small inside micrometer से कम से कम सुराख मापा जाता है। हमारा इनसाइड माइक्रोमीटर है, इनसाइड माइक्रो, लेकिन स्मॉल वाला है तो हम इसके लिए बता देते हैं आपको एक ट्रिक। स्मॉल वाला यदि होगा तो पाँच एम एम सबसे कम जो है पाँच एम एम रीडिंग लेता है, यदि इनसाइड माइक्रोमीटर होता है तो ये तेरह एम एम हम इसका आंसर लगाएंगे, लेकिन इसमें स्मॉल शब्द आगे लगा हुआ है इसलिए इसका आंसर पाँच एम एम हो जाएगा। इससे हम क्वेश्चन पे पकड़ बना के रखेंगे। Next question twenty one, metric micrometer की चूड़ी की पिच होती है, जो हमारा मीट्रिक है और माइक्रोमीटर तो आप जानते हैं पिच बताना है, तो यानी हमें एम एम में पिच बताना है, तो हमारा मीट्रिक माइक्रोमीटर होता है उसका पिच होता है हाफ एम एम होता है, और हाफ एम एम को हम एक बटे दो एम एम भी कह सकते हैं, जीरो पॉइंट फाइव एम एम भी कह सकते हैं, तो इक्कीस नंबर का आंसर बी आंसर हो जाएगा। Next twenty two question, micrometer किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो आपको मालूम है कि माइक्रोमीटर में चूड़ी होती है और चूड़ी का मतलब होता है लीड स्क्रू या नट बोल्ट, तो हम देख लेते हैं नट बोल्ट दिया है, बी आंसर राइट आंसर हो जाएगा इसमें। इसका ट्वेंटी थ्री नंबर में हमें रीडिंग बतानी है, बर्नियर कैलिपर की हमें रीडिंग बतानी है, तो देखिए फटाफट मैं इसको बता देता हूँ। सबसे पहले हमें ये देखना है कि जो जी जीरो है बर्नियर का, इस बर्नियर के जीरो ने मेन स्केल के कितने निशान पार किए हैं, तो देखिए ये दस हो गया इधर से, और दस के बाद ये इधर ये डंडी तक दस हो गया, इसके बाद ये पाँच हो गया, तो पंद्रह पंद्रह एम एम हमारा पूरा पूरा हो गया, पंद्रह पॉइंट जीरो जीरो। इसके बाद हमें देखना है कि इस बर्नियर स्केल की जो नीचे वाला स्केल है, अब ऊपर वाले स्केल को हमें नहीं पढ़ना है, हम पढ़ चुके, ऊपर वाले स्केल को हम पढ़ चुके, पंद्रह जो खाने हैं ये हमारे जीरो ने पंद्रह खाने पार किए। अब नीचे वाली लाइन को हम देखते हैं कौन सी लाइन इसमें मैच कर रही है। मैच करने में कुछ थोड़ा बहुत उन्नीस बीस हो सकता है कि इसमें कौन सी लाइन मैच कर रही है। मैं मैच कराता हूँ इसको फाइनली।
आप भी देखते जाइए, फाइव फाइव के बाद टेन भी मैच नहीं कर रहा, फिफ्टीन भी नहीं कर रहा, ट्वेंटी भी नहीं कर रहा है। इसके बाद इसके बाद देख लीजिए थर्टी नंबर वाली लाइन देखिए, थर्टी नंबर वाली लाइन मैच कर रही है, थर्टी वन नंबर वाली लाइन, तो इसकी लीस्ट काउंट जो जीरो पॉइंट जीरो टू होती है, तो थर्टी में जीरो पॉइंट जीरो टू का गुणा करेंगे तो हमारा पॉइंट सिक्सटी हो जाएगा। इसको हम जोड़ देंगे तो हमारी रीडिंग हो जाएगी पंद्रह दशमलव साठ एम एम। तो इस तरीके से आप दूसरी रीडिंग भी चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रिटिश माइक्रोमीटर की स्पिंडल की चूड़ी का पिच होता है, ये पूरा लिखा हुआ है। तो हाँ, आप देख लीजिए माइक्रोमीटर तो माइक्रोमीटर ही है, लेकिन ब्रिटिश है और हमें पिच बताना है तो हमें इंच में पिच बताना पड़ेगा, क्योंकि ब्रिटिश में जो रीडिंग आती है वो इंच में आती है और मीट्रिक में एम एम में आती है। तो इसका जो ये सबको याद होना चाहिए, एक बटे चालीस इंच होता है, जो मैं पिछले कई बार इसी चैनल पर कई बार बता चुका हूँ, इसको याद कर लीजिए। एक बटे चालीस इंच हमेशा आता है, very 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 most question है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं twenty five question. Vernier bevel protractor का सूक्ष्म माप होता है। जो हमारा बर्नियर बेवल प्रोटेक्टर होता है तो इसको हमें सबसे पहले याद रखना है कि ये क्या है। इसमें देखिए, इसमें बेवल लिखा हुआ है, बेवल का मतलब चांदा होता है, चांदा जो होता है डिग्री के लिए यूज किया जाता है। तो बर्नियर बेवल प्रोटेक्टर जो होता है ये डिग्री या कोण को चेक करता है, ये पाँच मिनट की एक्यूरेसी में चेक करता है। पाँच मिनट को हम एक बटे बारह डिग्री भी कह सकते हैं, तो इसका पाँच मिनट और एक बटे बारह डिग्री दोनों आंसर हो गए। अब हमारे जो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन हो चुके हैं, तो दोस्त ये ध्यान रखें, जिस स्पीड से मैं क्वेश्चन कर रहा हूँ, क्वेश्चन को पढ़ भी रहा हूँ, आंसर भी बता रहा हूँ, आप भी उसी स्पीड से करिए, आपको विद इन एक मंथ में आपको नौकरी मिल जाएगी, आपको कहीं परेशान नहीं होना है। और नेक्स्ट हम ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन करते हैं। ब्रिटिश बर्नियर कैलिपर का सूक्ष्म माप होता है। हमारा ब्रिटिश बर्नियर कैलिपर, अभी अभी मैंने मीट्रिक बर्नियर कैलिपर बताया था, तो वो एम एम में मैंने बताया था zero point zero two M M, लेकिन ये ब्रिटिश बर्नियर कैलिपर है, तो ब्रिटिश बर्नियर कैलिपर का zero point zero zero one inch होता है। ब्रिटिश बर्नियर कैलिपर और ब्रिटिश माइक्रोमीटर दोनों की लीस्ट काउंट सेम होती है, चाहे वो माइक्रोमीटर हो ब्रिटिश वाला, चाहे बर्नियर कैलिपर हो, zero point zero zero one inch. Next question हम करते हैं twenty seven number question, vernier depth gauge का अल्पतम माप होता है। अब देखिए इसमें डेप्थ गेज है, बर्नियर डेप्थ गेज, लेकिन बर्नियर लगा हुआ है, तो जब बर्नियर लगा हुआ है तो बर्नियर डेप्थ गेज का zero point zero two M M least count आएगा, क्योंकि जो बर्नियर कैलिपर होता है उसी के सिद्धांत पर हमारा बर्नियर डेप्थ गेज भी कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डायल कैलिपर का सिद्धांत है। हमारा जो डायल कैलिपर होता है जिसमें डायल लगा होता है, तो डायल कैलिपर में किस तरीके से हमारा काम करता है। डायल कैलिपर में घड़ी लगी रहती है, तो घड़ी जो लगी रहती है रैक एंड पिनियन के सिद्धांत पर कार्य करेगी, क्योंकि घड़ी रोटरी मोशन में चलती है और हमारा जो सीधा रहता है ये स्केल जी रेसिप्रोकेटिंग मोशन में चलता है। तो रेसिप्रोकेटिंग मोशन को रोटरी मोशन अर्थात डायल से हम समझेंगे, डायल में घड़ी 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 घूमती है, तो डायल से हम समझेंगे कि ये जरूर जरूर इसमें कोई ना कोई रैक एंड पिनियन होगा, तभी घड़ी की सुई घूम सकती है। जिस प्रकार से डायल टेस्ट इंडिकेटर होता है, वो भी डायल टेस्ट इंडिकेटर भी रैक एंड पिनियन के सिद्धांत पर कार्य करता है। ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन आ जाता है, गियर टूथ बर्नियर कैलिपर से मापा जाता है। तो ये क्वेश्चन हमारा हो चुका है, गियर के दांते की मोटाई अडेंडम, इसका ये आंसर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट थर्टी क्वेश्चन, यूनिवर्सल वर्नियर कैलिपर से मापा जाता है। यूनिवर्सल वर्नियर कैलिपर जो होता है इसे बाहर के माप, अंदर के माप, बाहर और अंदर और गहराई सभी, तो इसका आंसर जो राइट आंसर हो जाएगा सभी माप, इससे हम माप सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty one number question, vernier bevel protractor का वह भाग जिस पर मेन स्केल अंकित होते हैं। हमारा जो वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर होता है इसमें दो डिवीजन होते हैं, एक होता है मेन डिवीजन, तो मेन डिवीजन जो हमारा होता है बड़ा होता है और हमारी डिस्क बड़ी होती है, डायल छोटा होता है, तो छोटे वाले का जो वर्नियर स्केल रहता है, लेकिन मेन स्केल जो होता है ये हमारा डिस्क पर रहता है क्योंकि डिस्क बड़ी होती है और मेन स्केल भी बड़ा होता है, जो क्वेश्चन में पूछा है। Next thirty two number question, इसमें हमें बताना है, रीडिंग बतानी है, रीडिंग लिखा हुआ है, कुछ हमारा चित्र बना हुआ है और मीट्रिक माइक्रोमीटर की बताना है, तो एम एम में रीडिंग बनानी है, तो हम कैसे देखेंगे। तो सबसे पहले इसमें हमें तीन स्केल देखना पड़ेगा। सबसे पहले हम ऊपर वाला स्केल देखेंगे कितने खाने हुए हैं, पांच खाने हमारे इधर पर हो गए हैं और एक दो तीन चार खाने हमारे इधर हो गए, तो हमारे ऊपर वाले नौ खाने हो गए, तो हमारा हो गया नाइन पॉइंट जीरो जीरो। अब नीचे वाले देखेंगे तो नीचे वाले इधर से हमें नहीं देखना है, हमें जो हमारा नौ के आगे जो एक छोटा सा खाना दिख रहा है ये सब डिवीजन जिसमें मैंने गोला खिलाया है, तो ये एक सब डिवीजन का मान हो गया पॉइंट फाइव जीरो। इसके बाद थिम्बल हमें देखना है, थिम्बल देखिए पाँच के बाद छः सात आठ, तो आठ खाने हुए थिम्बल के, तो पॉइंट जीरो एट हो जाएगा हमारा थिम्बल का, ये हो जाएगा नाइन पॉइंट फाइव एट, तो हमारी रीडिंग हो गई nine point five eight M M reading. लेकिन यदि ये माइक्रोमीटर अब हमें बता दिया जाए कि ये जीरो से पच्चीस वाला है तो इसकी रीडिंग यही हो जाएगी 9.58। यदि ये, ये माइक्रोमीटर फ्रेम अभी दिख नहीं रहा है इसमें, क्योंकि फ्रेम इसका नीचे छिपा हुआ है, फ्रेम पे लिखा रहती है ये रीडिंग कि जीरो से पच्चीस वाला है कि पच्चीस से पचास वाला है, तो हमारा जो पच्चीस से पचास वाला होगा तो 9.58 आया, उसमें हम पच्चीस एम एम ऐड कर देते हैं, तो इस तरीके से हम रीडिंग ले सकते हैं। थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन, इनमें ये पूछा गया दिखाए गए माइक्रोमीटर के पार्टों के नाम बताइए, तो हम इस क्वेश्चन में सभी पार्टों के नाम तो नहीं बताएंगे, हम एक पार्ट का नाम बता देते हैं। एग्जाम में एक ही पार्ट पूछा जाएगा। जैसे मान लीजिए कह दिया जाए कि ये ई क्या है, तो ई एक फ्रेम है जो 25 से 50 जो है इस तरीके से इसका साइज लिखा जाता है, जो मैंने 32 नंबर के क्वेश्चन में बताया था कि माइक्रोमीटर का साइज उसके फ्रेम पर लिखा जाता है। तो इस तरीके से आपको सारे पार्टों के नाम जो है आपको सीखना पड़ेंगे, कैसे क्या होता है, और उसको सीखने के लिए आप हमारे चैनल Fitter Fighter को सब्सक्राइब कीजिए और उसी के क्रमानुसार सारे वीडियो मैं जो अपलोड करता हूँ डिटेल से उनको देखिए। ये आज मैंने स्पीड टेस्ट किया है, स्पीड से क्वेश्चन कर रहा हूँ। नेक्स्ट जो है थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन, इस यंत्र का हमें नाम बताना है, एग्जाम में आएगा कि इस यंत्र का नाम बताइए कि यंत्र क्या होता है। तो ये वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर है और वर्नियर प्रोटेक्टर में जैसे मैंने अभी अभी बताया था कि जो हमारा मेन डिवीजन रहता है, ये देखिए ये सर्कल मेन डिवीजन है, इसी को हम डिस्क कहते हैं। डिस्क पर ये मेन डिवीजन होता है, ये नीचे जो स्टॉक होता है एफ नंबर पे स्टॉक है, तो कोई एक पूछ सकता है कि कौन सा क्या है इसमें। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, धातुओं के को उनके भौतिक गुणों से पहचाना जाता है, वह भौतिक गुण कैसे होते हैं? तो भौतिक गुण हमेशा स्थायी होते हैं, तो इसका answer B answer right answer हो जाएगा, भौतिक गुणों को कभी बदला नहीं जा सकता है। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन, धातुओं को जब चुंबक अपनी ओर खींचती है चुंबकीय गुण कहती है, गुण किसमें होता है? तो भाई आप समझ गए होंगे, ये तो छोटे से ही हम करते आ रहे हैं। लोहा चुंबक से चिपक जाता है तो उन्हें फेरस धातुएं कहते हैं। तो चुंबकीय गुण किसमें होता है? फेरस धातुओं में होता है। सी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन, धातुओं का वह गुण जिसमें यदि उस पर भार डाला जाए तो वह दब जाती है, लेकिन भार हटाने पर पुराना अपनी अवस्था में आ जाती है। तो आपको मालूम है कि जब हम स्प्रिंग को दबाते हैं तो स्प्रिंग दब जाती है और पुनः वापस आ जाती है, तो उसमें स्प्रिंगनेस होता है, उसे हम इलास्टिसिटी कहते हैं। तो देख लीजिए डी ऑप्शन, डी आंसर में इलास्टिसिटी लिखा हुआ है, इसका आंसर डी आंसर इलास्टिसिटी हो जाएगा। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन, धातुओं का गुण जब उस पर ताप या दबाव डाला जाता है तो अपना आकार बदल लेती है, उसे क्या कहते हैं? जब धातुओं का वह गुण ताप व दबाव डाला जाता है तो अपना आकार बदल, आकार बदलना है परमानेंटली। तो देख लीजिए इसमें जो परमानेंटली आकार बदल लेती है, इलास्टिसिटी होगा नहीं, डक्टिलिटी, इसका आंसर होगा प्लास्टिसिटी, क्योंकि प्लास्टिसिटी में परमानेंटली ही आकार बदला जाता है। बी आंसर राइट आंसर होगा। Next thirty nine number question, ये सूत्र है सेफ्टी फैक्टर या सुरक्षा गुणांक का हमें सूत्र बताना है, इसे हम इंग्लिश में सेफ्टी फैक्टर भी कहते हैं। तो सेफ्टी फैक्टर का लोड जो सूत्र होता है अल्टीमेट लोड होता है और ये वर्किंग लोड होता है। अल्टीमेट होता है जिस पर कोई चीज़ टूट जाती है उसे अल्टीमेट लोड कहते हैं, वर्किंग लोड जिस पर काम करती रहती है। तो इन दोनों का अनुपात होता है, ये कई बार एग्जाम में आ चुका है। चालीस नंबर क्वेश्चन में पढ़ता हूँ, धातु के खरोंच, टूट फूट, अपघर्षण या प्रतिरोधक के गुण को क्या कहते हैं? तो देख लीजिए इसमें अपघर्षण या प्रतिरोधक के गुण को टूट फूट नहीं होना इसमें, तो देख लेते हैं इसमें कौन सा है। टूट फूट तो कठोरता, भंगुरता, दृढ़ता, चिमड़ापन। तो देखिए इसमें अपघर्षक प्रतिरोधक कह रहा है, अब टूट फूट भी नहीं होना तो उसको दृढ़ता, मुझे लगता है दृढ़ता होना चाहिए इसका आंसर, क्योंकि हर चीज का वो विरोध कर रहा है, दृढ़ मतलब मजबूत होगा, इसका डी आंसर राइट आंसर होगा। इकतालीस नंबर क्वेश्चन, धातु में भंगुरता से विपरीत गुण को कहते हैं, जो भंगुरता के विपरीत गुण होता है उसे क्या कहते हैं? तो भाई जो चिमड़ापन होता है वो उसे भंगुरता से विपरीत होता है, ये फैलता है टूटता नहीं है, तो इसका आंसर डी आंसर चिमड़ापन या टफनेस हो जाएगा। Forty two number question, electric portable light duty drilling machine में गतियां होती हैं, यानी जो हमारी इलेक्ट्रिकल ड्रिलिंग मशीन होती है जिसको हम एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जा सकते हैं, उसमें कितनी गतियां होती हैं? तो जो पोर्टेबल मशीन होती है उसमें एक ही गति होती है, तो इसका सी आंसर राइट आंसर हो जाएगा, उसको एक ही गति पर हम चलाते हैं। देखा होगा हमने कभी दीवार में ड्रिल वगैरह हम करते हैं तो एक ही गति पर वो मशीन चलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है forty three number, waste type electric drilling machine में ब्रेस्ट फीड वेस्ट द्वारा दी जाती है, इन मशीनों से व्यास तक के सुराख किए जाते हैं, यानी जो वेस्ट ड्रिलिंग मशीन होती है उससे हम कितने एम एम तक के ड्रिल होल कर सकते हैं? तो वेस्ट टाइप ड्रिलिंग मशीन जो होती है उसमें हम 12 एम एम से 19 एम एम तक के ड्रिल होल कर सकते हैं, क्योंकि ये काफ़ी हैवी टाइप की मशीन होती है। चवालीस नंबर क्वेश्चन आ गया हमारा, रेचेट ड्रिल मशीन में डेड सेंक के द्वारा ड्रिल पकड़ा जाता है। तो रैचेट ड्रिलिंग मशीन होती है, उसमें स्क्वायर टेपर सेंक होता है, टॉप टेपर सेंक। तो इसमें दिखा गया बी नंबर पे लिखा है वर्गाकार, वर्गाकार को हम स्क्वायर कहते हैं, स्क्वायर टेपर सेंक होता है, याद करके रखना है हमें। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, न्यूमेटिक हैंड ड्रिलिंग मशीन को चलाया जाता है। तो न्यूमेटिक का मैं कल ही एक वीडियो अपलोड किया था, उसमें बताया था, उसको आप देख सकते हैं चाहो तो। न्यूमेटिक का मतलब हवा के द्वारा होता है, तो हवा के द्वारा चलती है। सी आंसर इसका राइट आंसर हो जाता है, जो बारूद की खदानों में इस मशीन का हम उपयोग करते हैं जहां पर विस्फोटक सामग्री रहती है। छियालीस नंबर क्वेश्चन, विद्युत चलित हैंड ड्रिलिंग मशीन में हैवी ड्यूटी का विशेष लक्ष्य होता है। विद्युत चले हैंड ड्रिलिंग मशीन में हैवी मशीन में हैवी ड्यूटी का रिवर्स चलती है, गियर सिस्टम द्वारा गति कम ज़्यादा कर सकते हैं। इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से पढ़िए। विद्युत चलित hand drilling machine heavy duty, यानी कि जो हमारी हैवी ड्यूटी ड्रिलिंग मशीन है और हैंड से चल रही है, विद्युत चलित है, गियर सिस्टम गति कम ज़्यादा, इसकी गति एक ही रहती है, कंप्रेसर एयर। तो देखिए इसमें ये सारी चीज़ें गलत लिखी हुई हैं। जो हमारी हैंड ड्रिलिंग मशीन होती है वो एक ही गति पे चलती है, तो इसका एक, एक ही लक्षण है कि एक ही गति पर चलती है, इसका सी आंसर राइट आंसर होगा। 47 नंबर क्वेश्चन, पेट्रोलियम रिफाइनरी विस्फोटक में फैक्ट्री में किस ड्रिलिंग मशीन का उपयोग करते हैं? क्वेश्चन रिपीट हो गया, इसमें हम न्यूमेटिक हैंड ड्रिलिंग मशीन का उपयोग करते हैं। 48 नंबर क्वेश्चन, ट्राई स्क्वायर द्वारा जांचा जाता है। ट्राई स्क्वायर क्या कार्य करता है? गुनिया जो होता है 90 डिग्री चेक करता है, किसी भी ऑप्शन में नहीं है तो ये सतह को चेक करता है, समतल सतह को चेक करता है। तो देख लीजिए गोल सतह, फ्लैट सतह, तो इसका फर्स्ट जो है सी आंसर राइट आंसर हो जाएगा, फ्लैट सतह को चेक करता है, समतल सतह को चेक करता है। 49 नंबर क्वेश्चन, हार्डनिंग करने उपरांत धातु होती है। हार्डनिंग करने के उपरांत धातु कैसे हो जाती है? हार्डनिंग जब हम कर देते हैं तो उसमें ब्रिटलनेस का गुण आ जाता है, भंगुर हो जाती है, तो बी आंसर राइट आंसर होगा। इसके बाद next question fifty number question, last question, radial drilling machine dot dot के द्वारा चारों ओर घूमती है, तो किसके द्वारा? आधार से घूमती है, टेबल से घूमती है, पिलर रेडियल आर्म से घूमती है, इसमें रेडियल आर्म लगी रहती है उससे घूमती है। तो दोस्त thank you watching for this video. तो इसी तरीके से दोस्त आपको रोज कम से कम 50 क्वेश्चन करने हैं, तो हमारे चैनल को Fitter Fighter को आप सब्सक्राइब कर सकते हो यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे, और हमारे वीडियो को शेयर करें, लाइक करें एवं बेल आइकन दबाना ना भूलें। आज के लिए इतना ही, ओके बाय बाय।